भारत में कोरोना वायरस के नए मामले हर दिन बढ़ रहे हैं। ऐसे में देश के कुल 736 जिलों में से 630 जिले संक्रमण के शिकार हो चुके हैं। प्रवासी मजदूरों के लौटने से स्थिति और विकराल होती जा रही है। गृह मंत्रालय के मुताबिक पिछहत्तर लाख प्रवासी मजदूर अपने घर पहुंच चुके हैं। अगले दस दिनों में 36 लाख और प्रवासियों के घर लौटने की संभावना है। इधर कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच भारत में सबसे बड़ी चुनौती टेस्टिंग लैब में कमी की है। देश के दो तिहाई जिलों यानी चार सौ छियासी जिलों में कोरोना टेस्टिंग के लिए एक भी लैब नहीं है। देश में सिर्फ 250 जिले हैं जहां पर टेस्टिंग लैब की सुविधा है। जांच का भार सबसे ज्यादा सरकारी प्रयोगशालाओं पर है। दो सौ अड़तीस जिलों में सरकारी लैब हैं, वहीं 50 जिलों में प्राइवेट लैब की सुविधा है। यही कारण है कि टेस्ट में कमी और रिपोर्ट में देरी देखी जा रही है। इंडियन एक्सप्रेस में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक देश में आधी से अधिक यानी 318 लैब पांच राज्यों में हैं। इनमें से तमिलनाडु में 67, महाराष्ट्र में 66, कर्नाटक में 53, आंध्र प्रदेश में 52 और गुजरात में 39 लैब हैं। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में 28, ओडिशा में 17, बिहार में 15, छत्तीसगढ़ में 7 और झारखंड में तीन लैब हैं। संक्रमण के 100 से ज्यादा मामले वाले 126 जिलों में से सैंतालीस जिले ऐसे हैं जहां एक भी लैब नहीं है। 50 से अधिक और 100 से कम मामले वाले निन्यानवे जिलों में से चौवन जिलों में भी जांच के लिए कोई लैब नहीं है। 10 से अधिक और 50 से कम मामले वाले 218 जिलों में से 161 जिलों में परीक्षण की कोई सुविधा नहीं है। 10 मामलों या उससे कम वाले एक सौ सत्तासी जिलों में से एक सौ चौवन जिलों में सैंपल जांच की कोई सुविधा नहीं है। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए केंद्र सरकार ने मई तक दो सौ इक्यासी नए लैब बनाए हैं, जिनमें से एक सौ चौरानवे हॉट स्पॉट राज्यों में बनाए गए हैं। हॉट स्पॉट राज्यों में कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, गुजरात, पश्चिम बंगाल और तेलंगाना शामिल हैं। कोरोना के नए हॉट स्पॉट के रूप में सामने आते बिहार, ओडिशा और उत्तर प्रदेश राज्य में मई में केवल 26 नए लैब खोले गए हैं। इस बीच भारत लगातार कोरोना जांच में वृद्धि कर रहा है। मई की शुरुआत से लेकर रोजाना औसतन एक लाख से अधिक सैंपलों की जांच की जा रही है। वर्तमान में आईसीएमआर द्वारा अप्रूव पाँच सौ उन्यासी टेस्टिंग लैब हैं जो सैंपलों की जांच कर रही हैं। 407 सरकारी लैब हैं, वहीं 180 प्राइवेट लैब हैं। देश के विभिन्न राज्यों में नए टेस्टिंग सेंटर के लिए आईसीएमआर के पास 50 आवेदन लंबित हैं, लेकिन covid19 टेस्टिंग लैब का दर्जा पाने के लिए वे शर्तों को पूरा नहीं करते हैं।